राजधानी जयपुर में शुक्रवार रात को सुभाष चौक इलाके में दो बाइकों में हुई भिड़ंत के बाद बवाल मच गया। हादसे के बाद दो समुदाय के गुटों में जमकर मारपीट हो गई और इस मारपीट में समुदाय विशेष के एक युवक की मौत हो गई। इसके बाद माहौल बिगड़ गया। वारदात के विरोध में शनिवार को कई बाजार बंद हो गए और हजारों लोग सड़कों पर आ गए। हालात बिगड़ते देखकर इलाके में भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया। सीएम अशोक गहलोत ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। वार्ता के बाद पीड़ित परिवार को 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने के साथ ही परिवार के एक सदस्य को संविदा पर नौकरी और एक डेयरी बूथ के आवंटन पर सहमति बन गई। वहीं पुलिस ने ताबड़तोड़ छापामारी कर नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। अभी भी लोग सड़कों पर हैं और बाजार बंद है। पुलिस प्रशासन के आला अधिकारी पूरे मामले पर नजर बनाए हुए हैं। पुलिस के अनुसार घटना सुभाष चौक इलाके में शुक्रवार रात को हुई थी। वहां दो मोटरसाइकिलों में भिड़ंत के बाद हुआ दो समुदाय के युवकों में झगड़ा हो गया था और इस झगड़े में इकबाल, जो कि 20 साल का है, उसके सिर पर गंभीर चोट लगने से उसकी मौत हो गई। युवक की मौत के बाद आग की तरह से पूरे इलाके में ये बात फैल गई और वहां आक्रोश फैल गया। मृतक युवक शहर के फूटा खुर्रा इलाके का रहने वाला था। शनिवार को सुबह बड़ी संख्या में लोग इकबाल के घर के बाहर एकत्र हो गए और मामला गरमाने लगा। पुलिस प्रशासन आया अलर्ट मोड पर। सुभाष चौक समेत रामगंज और घाटगेट इलाके में कई दुकानें बंद हो गईं और लोगों की भीड़ बढ़ती गई। मामले की संवेदनशीलता को देखते हुए पुलिस प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गया और पूरे इलाके में भारी पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई। शनिवार को सुबह 11 बजे के करीबन मामले में सहमति बन गई और लोगों में गुस्सा फिर भी बरकरार है।